आप सभी का स्वागत है। B.Ed second year paper eight knowledge and curriculum question लेके आया हूँ आपके सामने। प्रजातांत्रिक शिक्षा, democratic education, democratic education. Introduction में हम लिखेंगे, शिक्षा मानव के हाथ में एक उपयोगी साधन है, इसका उपयोग किया जाए तो क्रांति लाई जा सकती है। आज के समय की मांग है कि इसे समाज केंद्रित बनाया जाए। केवल एक अच्छा समाज ही जिसके राष्ट्र हित के लिए निश्चित सिद्धांत व आदर्श हैं, लोक सेवा की ओर अग्रसर कर सकता है। हमें सही उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए शिक्षा प्रणाली में क्रांति लानी होगी। स्वतंत्रता का सूरज उदय होने के साथ ही भारत एक प्रजातांत्रिक देश बन गया। स्वतंत्र भारत में नेताओं द्वारा प्रजातांत्रिक गणतंत्र बनाने के प्रयास किए जा रहे हैं। निसंदेह इस दिशा में काफ़ी कार्य किया गया है, लेकिन अधिक और करने की आवश्यकता है। तभी हम कह सकेंगे भारत एक प्रजातांत्रिक देश है। शिक्षा वह आधार है जिस पर हम सुदृढ़ प्रजातंत्र की नींव रख सकते हैं। देश कई समस्याओं जैसे निर्धनता, अज्ञानता, जनसंख्या विस्फोट में उलझा हुआ है। शिक्षा को संपूर्ण देश में उन्नति लाने के साधन के रूप में प्रयोग किया जा रहा है। विश्व में ज्ञान का विस्फोट होने से शिक्षा, विज्ञान और तकनीक के क्षेत्र में विकास की गति के बराबर रहने की अपेक्षा की जा रही है। आधुनिक प्रकार की शिक्षा तेजी से बदलते जीवन की इस राजनीतिक और सामाजिक व्यवस्था में वास्तविक रूप से सहायक हो सकती है। यानी समय की मांग है कि शिक्षा के रूप में संभवतः जितने भी प्रयोग सुधार किए जा सकते हैं होने चाहिए। ठीक है बच्चों, ये इंट्रोडक्शन में आप लिख सकते हो। उसके बाद प्रजातंत्र की कुछ मान्यताएँ हैं, बेसिक अजम्पशंस।
मान्यताएँ, बेसिक मान्यताएँ क्या? प्रत्येक व्यक्ति का आदर, प्रत्येक व्यक्ति का आदर। जो प्रजातंत्र होता है, प्रजा का तंत्र होता है, उसमें हर व्यक्ति का आदर हो किया जाना चाहिए। रिस्पेक्ट फॉर एवरीवन। प्रजातंत्र तभी सफल होएगा जब उसमें हर व्यक्ति की रिस्पेक्ट की जाए। दूसरा, स्वतंत्रता, फ्रीडम। स्वतंत्रता प्रजातंत्र की आत्मा है। प्रजातांत्रिक व्यवस्था सभी को स्वतंत्रता प्रदान करने में विश्वास रखती है। प्रत्येक व्यक्ति को विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, पूजा आदि की स्वतंत्रता है। तीसरा है अवसर की समानता, Equality of opportunity, equality of opportunity. प्रत्येक व्यक्ति समानता के आधार पर ही जीता है। प्रत्येक व्यक्ति को समान अवसर प्रदान किए जाते हैं, चाहे वो किसी भी जाति, किसी भी रंग और किसी भी आयु का हो। भ्रातृत्व भाव, फेलो फीलिंग। प्रजातांत्रिक व्यवस्था में प्रत्येक व्यक्ति में भाईचारा की भावना होती है। वे अपने दायित्व को समझते हैं और एकता की भावना को समाज के दूसरे व्यक्तियों के साथ बांटते हैं। प्रत्येक व्यक्ति परस्पर सहयोग में व आदान प्रदान करने के संबंध की प्रणाली में विश्वास रखता है। नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है फिफ्थ नंबर पे, सहनशीलता, टॉलरेंस। सहनशीलता की भावना प्रत्येक व्यक्ति में होती है। प्रत्येक व्यक्ति अपने नेता और उसी नेता के अंतर्गत अपने सहयोगियों को सहन करता है। अच्छी नागरिकता, अच्छी नागरिकता, गुड सिटीजनशिप। एक वास्तविक प्रजातंत्र में प्रत्येक व्यक्ति अच्छा नागरिक होता है। एक सच्चे नागरिक के रूप में उन्हें अपने उत्तरदायित्व का भली भांति ज्ञान होता है। परिवर्तन में विश्वास, Faith in change. जीवन एक गतिशील है, वैसे ही उसे जीने का ढंग। एक सच्चा प्रजातांत्रिक किसी भी परिवर्तन को नहीं नकारता, क्योंकि उसे यह मालूम होता है कि परिवर्तन प्राकृतिक है और बेहतरी के लिए हो सकता है। और लास्ट पॉइंट हमारा आता है शांति में विश्वास, फेथ इन पीस। लोकतंत्र में प्रत्येक व्यक्ति को शांति में विश्वास होता है। वे विश्वास करते हैं कि शांति के द्वारा सभी मानवीय ईर्ष्या या संघर्ष को आसानी से दूर किया जा सकता है। ये था बच्चों हमारा बेसिक अजम्पशंस, मान्यताएँ। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है फॉर्म्स ऑफ Democracy, प्रजातंत्र के रूप। ठीक है, अब प्रजातंत्र केवल राजनीतिक ही माना जाता है, लेकिन प्रजातंत्र राजनीतिक नहीं है, इसके अनेक रूप हैं। जैसे राजनीतिक प्रजातंत्र, पॉलिटिकल Democracy. पॉलिटिकल Democracy राजनीतिक जनतंत्र का अर्थ है जिसमें शासन और उसका नियंत्रण जनता के हाथों में होता है। ये तो आप समझ ही रहे होंगे, ठीक है। दूसरा आता है <clears throat> आर्थिक प्रजातंत्र, इकोनॉमिक Democracy. इकोनॉमिक Democracy आर्थिक जनतंत्र का अर्थ है सभी लोगों के पास अपनी प्रॉपर्टी रखने का अधिकार है। देश की जो पूंजी है कुछ लोगों के हाथ में नहीं बल्कि देश की जनता के हाथों में है। आर्थिक प्रजातंत्र में सभी लोगों को अपनी योग्यता के अनुसार धन कमाने की का अधिकार है। ठीक है, उसके बाद आता है सामाजिक प्रजातंत्र। सामाजिक प्रजातंत्र, सोशल Democracy. सोशल Democracy सामाजिक प्रजातंत्र। सामाजिक जनतंत्र के सभी व्यक्तियों को समान अवसर प्राप्त होते हैं, चाहे वो किसी जाति का हो, मतलब कोई भेदभाव नहीं किया जाता रंग धर्म के आधार पे। और सामाजिक प्रजातंत्र में सभी लोगों को कोई भी कार्य करने की स्वतंत्रता होती है। उसके बाद है शैक्षिक प्रजातंत्र, Educational democracy, educational democracy, educational democracy क्या होती है? शैक्षिक जनतंत्र का अर्थ सभी के लिए शिक्षा के समान अवसर। शिक्षा के क्षेत्र में सभी को समान अवसर प्रदान किए जाने चाहिए ताकि सभी लोग शिक्षा के द्वारा अपने जीवन स्तर को ऊपर उठा सके। इसमें कोई भी धर्म, जाति, समाज, संप्रदाय, मतलब किसी तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए। और पांचवा नंबर हमारा आता है धार्मिक जनतंत्र, धार्मिक प्रजातंत्र, रिलीजियस Democracy. धार्मिक प्रजातंत्र में सभी धर्मों की समाज में स्वतंत्रता है। प्रत्येक व्यक्ति को अपने धर्म का प्रचार करने की छूट है। प्रत्येक धर्म के सदस्य को दूसरे धर्म के सदस्यों का आदर करना चाहिए। और मौलिक कर्तव्य अनुच्छेद 25 में कहा गया है कि किसी भी धर्म को अपनाने में स्वतंत्र है और किसी, कोई भी किसी भी अन्य धर्म का अनुसरण कर सकता है, उसके लिए बाध्य भी नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो ये हमारा था फॉर्म्स ऑफ Democracy. उसके बाद आ जाता है प्रजातांत्रिक शिक्षा और इसकी विशेषताएं। प्रजातांत्रिक शिक्षा और विशेषताएं। बच्चों, अगर आपको अच्छा लग रहा है क्वेश्चन समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करा दो ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, ताकि मेरे को मोटिवेशन मिलती रहे और आप लोगों के लिए मैं और भी अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आऊँ। प्रजातांत्रिक शिक्षा, इसकी विशेषताएं। पहला पॉइंट हमारा आता है यहाँ पे सार्वभौमिक एवं अनिवार्य शिक्षा। सार्वभौमिक एवं अनिवार्य शिक्षा, Universal and compulsory education, universal and compulsory education, universal एवं सार्वभौमिक एवं अनिवार्य शिक्षा, यूनिवर्सल एवं यूनिवर्सल एंड कंपलसरी Education. प्रजातांत्रिक देश में शिक्षा प्रत्येक का अधिकार है, वह सार्वभौमिक और अनिवार्य है। इस प्रकार की शिक्षा सभी लोगों को अपने दायित्व और अधिकारों से अवगत कराती है। दूसरा है निःशुल्क शिक्षा।
निःशुल्क शिक्षा, फ्री Education. निःशुल्क शिक्षा शिक्षा एक निश्चित स्तर तक निःशुल्क प्रदान की जाती है। वास्तव में शिक्षा को प्रत्येक व्यक्ति का जन्मसिद्ध अधिकार माना जाता है। शारीरिक या मानसिक रूप से विकलांग व्यक्तियों के लिए विशेष प्रकार की शिक्षा की व्यवस्था की गई है। विस्तृत शिक्षा, broad based education. Broad based education. प्रजातांत्रिक शिक्षा एक विस्तृत शिक्षा है जो भिन्न भिन्न लोगों की आवश्यकताओं व मांगों की पूर्ति करती है। प्रजातांत्रिक व्यवस्था में यह सभी को संतुष्ट करती है। उसके बाद आता है हमारा पॉइंट बाल केंद्रित, चाइल्ड सेंटर्ड। चाइल्ड सेंटर्ड प्रजातांत्रिक शिक्षा बाल केंद्रित होती है। प्रत्येक बालक पर पूर्ण ध्यान दिया जाता है। इसकी वृद्धि और विकास हेतु सभी सुविधाएँ प्रदान की जाती हैं। समुदाय केंद्रित, कम्युनिटी सेंटर्ड। समुदाय वह केंद्र है जिसके चारों ओर इस शिक्षा की प्रक्रिया घूमती है। समुदाय की मांग और आवश्यकताओं को पूर्ण ध्यान में रखा जाता है। समुदाय के सामाजिक वातावरण से संबंधित होती है। उसके बाद आता है प्रौढ़ शिक्षा की व्यवस्था। प्रौढ़ शिक्षा की व्यवस्था, प्रोविजन ऑफ एडल्ट Education. प्रजातांत्रिक शिक्षा प्रौढ़ शिक्षा की व्यवस्था करती है। समाज में कई लोगों को विभिन्न कारणों से अपनी शिक्षा बीच में छोड़नी पड़ती थी या पड़ती है। वह स्कूल छोड़ने वाले बच्चों के कारण हो सकता है। प्रजातांत्रिक शिक्षा ऐसे प्रौढ़ों को अनौपचारिक शिक्षा प्रदान। अनौपचारिक का आपको मैं बता देता हूँ, हमारी जो शिक्षा होती है तीन प्रकार से होती है। एक तो होती है औपचारिक, जो हम स्कूल कॉलेज में रेगुलर लेते हैं। एक होती है अनौपचारिक, ठीक है। अनौपचारिक होती है जैसे मान लो घर पे, मित्र मंडली के अंदर, सड़क पे चलते हुए या जो भी हम सीखते हैं। एक होती है निरौपचारिक। निरौपचारिक में आ जाती है जैसे हम डिस्टेंस Education के माध्यम से कुछ पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो वो निरौपचारिक आती है। उसके बाद आता है अच्छी नागरिकता। अच्छी नागरिकता, गुड सिटीजनशिप।
प्रजातांत्रिक शिक्षा अच्छे नागरिक बनाने में अपना सहयोग देती है। इससे व्यक्ति, समाज, राष्ट्र का उत्तरदायित्व या जिम्मेदारी के प्रति वो जागरूक होते हैं। उसके बाद आती है राष्ट्रीय एकता, national unity. National unity national unity में क्या होता है? प्रजातांत्रिक शिक्षा सभी देशवासियों को एकता के सूत्र में बांधे रखती है, चाहे वे किसी भी भाषा के हों, किसी भी धर्म के हों, किसी भी संस्कृति के हों। और लास्ट पॉइंट हमारा आता है अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना। अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना, <clears throat> इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग। अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना। प्रजातांत्रिक शिक्षा आज विश्व के प्रत्येक और सभी व्यक्तियों के लिए अहम आवश्यकता है। एक ब्रह्मांड, एक मानवता व एक भ्रातृत्व भाव आज संपूर्ण मानवता द्वारा ज्ञातव्य है। प्रजातांत्रिक शिक्षा जीवन के प्रजातांत्रिक मूल्यों का विकास करके अंतर्राष्ट्रीय सद्भावना विकसित करती है। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा। अब उसके बाद हमारी नेक्स्ट हेडिंग आती है। नेक्स्ट हेडिंग है importance of democracy. Importance of democracy. Video पूरी देखा करो ताकि आपको पूरा का पूरा क्वेश्चन समझ में आ जाए। प्रजातंत्र का महत्व, क्या महत्व है, प्रजातंत्र क्यों जरूरी है, ठीक है, तो इसको भी पॉइंट्स के अंदर डिस्कस कर लेते हैं। व्यक्ति के गौरव का सम्मान, व्यक्ति के गौरव का सम्मान, respect for dignity of the person.